नमस्ते दोस्तों, welcome to the channel Mumma's Art Room. दोस्तों, बच्चों का फेवरेट एकदम चीज़ी और क्रीमी पास्ता एकदम Desi style में cooker में बस दो मिनट में किस तरह से बनाना है वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। जैसे कभी-कभी बच्चों को कुछ चटपटा और चीज़ी खाने का मन करता है तो इसे हेल्दी वे से बनाकर हम बच्चों को दे सकते हैं। तो यहाँ पर एक cooker लेकर मैंने उसमें एक टेबलस्पून तक तेल लिया है और एक टेबलस्पून तक मैंने यहाँ पर देसी घी लिया है। आप चाहे तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद बारीक में कटा हुआ लहसुन यहाँ पर डाल दिया है। उसको हल्का सा गुलाबी रंग का होने के बाद उसमें गाजर बारीक में कटा हुआ, प्याज लंबे में कटा हुआ एक बड़े साइज़ का, उसके बाद दो शिमला मिर्च वो भी बारीक में कटी हुई यहाँ पर मैंने डाल दी है और एक बड़ा टोमेटो वो भी बारीक में कट कर कर यहाँ पर डाल दिया है। तो ये सारी चीज़ें डालने के बाद अच्छे से उन्हें तेल में भून लेना है और अच्छे से थोड़ा सा हमें उसे पकने देना है ताकि उसका कच्चापन जो है वो निकल जाए। थोड़ा सा नमक मैं यहाँ पर डाल रही हूँ ताकि जो टेस्ट है वो सब्जियों में अच्छा आए। यहाँ पर हाफ टी स्पून तक हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर हाफ टी स्पून तक, रेड चिली पाउडर एक चम्मच तक और पास्ता मसाला जो है वो मैंने यहाँ पर डाल दिया है। यहाँ पर मैं मैगी का मैजिक मसाला जो होता है वो भी ऐड कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं या फिर सिर्फ पास्ता मसाला डाला तो भी चलेगा। तो अच्छे से तेल यहाँ पर छूटने लगा है। इसके बाद मैंने दो टेबलस्पून तक यहाँ पर टोमेटो केचप जो था वो भी इसमें डाल दिया है। आप देख सकते हैं सब्जी अच्छे से यहाँ पर पक चुकी है और तेल भी अच्छे से यहाँ पर छूटने लगा है। तो इसके बाद हमें यहाँ पर पास्ता जो है वो दो कप तक पास्ता यहाँ पर डाल देना है। तो ये पास्ता, ये जो सारे सब्जियाँ और मसाले हैं इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो एक गिलास पानी लेकर हमें इसमें डाल देना है। तो सब्जियों में हमने नमक जो था पहले डाल दिया था और जो हमने मसाले इसमें डाले थे, पास्ता मसाला और मैजिक मसाला, उसमें भी नमक होता है, तो अभी नमक डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है। जैसे इसमें उबाल आया, मैंने cooker बंद कर दिया और हमें cooker की एक से दो सीटी ले लेनी है। दो सीटी के बाद आप देख सकते हैं पास्ता एकदम परफेक्ट तैयार हो गया है और यहाँ पर इसे थोड़ा सा मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो चुका है। इजीली ये चम्मच से टूट रहा है। तो यहाँ पर एक बड़ी सी चीज़ स्लाइस लेकर मैंने रख दी है और मेयोनीज जो होता है, ये मेयोनीज भी मैंने साइड से इसमें डाल दिया है। और ढक्कन जो है वो उल्टा साइड रखकर मैंने एक मिनट तक वैसे ही उसे छोड़ दिया था। तो आप देख सकते हैं चीज़ जो है वो एकदम परफेक्टली यहाँ पर मेल्ट हो चुका है। और अभी ये जो चीज़ और क्रीम है वो हम पास्ता में अच्छे से मिलाने वाले हैं ताकि ये जो चीज़ी और क्रीमी टेक्सचर है वो पास्ता में आ जाए। तो एकदम बन गया ना फटाफट चीज़ी और क्रीमी पास्ता बस दो मिनट में। तो दोस्तों, ये खाने में तो इतना टेस्टी और वेजिटेबल्स डालने की वजह से वो हेल्दी भी है। तो इस तरह से बच्चों को आप एकदम जल्दी में cooker में ये पास्ता जो है बनाकर दे सकते हैं। खाने में भी टेस्टी और हेल्दी। तो दोस्तों, अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और आगे भी इसी तरह की कुछ वीडियोस के लिए, नए रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।